मेरी दुनिया अंधेरों और आवासों में रंगी है यह आवाजे ही तो हैं जो मुझे बता दिये कि दिवार पर लगावा बंखा आवासे पर्दे को छेड रहा है और आवाटें दुर्वासा खुलने की और कदमों की जो मेरे लिए कोई संदेशा लेकर आए है डॉक्टर अंदर आकर मुझे बताई देते हैं और यह बताते हैं कि मेरा आवपरेशन काम्याब रहा कि अब वो मेरी पट्टियां खुलेंगे और मैं देख सकूँगा वो कहते हैं कि मैं आगे तब तक बंद रखूँ जब तक मैं उस चीज या इनसान को ना देख लूँ जिसे मैं हमेशा से देखना चाहता था कि अब मैं अंदेरों का साथ चोड़कर रोशनी का हाथ थामने के लिए तयार था पर क्या मैं तयार था एक अजीब सा डर लग रहा था वही डर जो उस दस साल के छोटे बच्चे को आगे कदम बढ़ाते हुए लगता था कि आगे क्या है तो सही हम सबसे पहले किसको देखना चाहोगे जी डॉक्टर जब मैं आया था मेरे पास एक बैग था छोटे होते हुए भी आगे कदम बढ़ाने में इतनी मुश्किल नहीं होती थी क्योंकि मेरा हाथ थामने के लिए कोई था मा कभी उनके हैसास के सारे तो कभी उनकी आवास के मैं इस दुनिया को देखता था सेयम और आगे बढ़ना सीखता था मेरी दोस्ती आवाजों से और हाटों से मा नहीं करवाई थी उन्हें जानवरों से बड़ा प्यार था बेटा यह काओ है यह ऐसे आवाद करते है कॉनसा अनिमल था काओ बेरी गुड परे दुनिया बहुत पड़ी थी और वह सारी आवासे शोर की तरह मैं डरता था अरे डर्ना नहीं देखो इसको हॉन बोल नहीं पर मा कभी पीछे नहीं अटी उन्हें जिसे टान लिया था कि वह मेरी दोस्ती दुनिया की हर आवाज से करवा करी रहेंगी तो कभी भारिश, कभी गुत्ते, कवे, पंदर, पत्ते और डग और बाकी की चीज़ें अनुभव के साथ आती गई परा मा साथ में थी मैं चीज़ों के आकार को समझने की कोशिश करता था पर फिर बीचे से कुछ कम ही थी हमेशा यही सोचता रहता था कि रंग क्या है, रोश्णी क्या है जिसा आकार को मैंसूस कर सकता हूँ वो दिखता कैसा है उनसे कभी कहता तो नहीं था पर खेर, वो मा है शायद उन्हें भी इस बात का पता सा कि मैं अपने चेहरे पर गिर्थी हुई दूप को देखना चाहता हूँ तभी एक दिन बीटा सयंग, छोड़ो इस पाद देखो, मामा तुमारे यह क्या लाई? मा यह क्या है मा? बेटा, इसको हम कैमरा कहते हैं और देखो इसका बटन यहाँ पर है पूछोगी ने कैमरा से क्या करते हैं? कैमरा से क्या करते हैं? बेटा, आगे चलके तुमें कोई भी ऐसी आवाज सुनाई देती है जिसकी तुमें ऐसा मन करता है कि तुम तस्वीर खीच लो और जब तुम ठीक हो जाओगे, बड़े होके और तुम उससे देखना चाहोगे तुम खूब सारी तस्वीरे खीच लेना और मैं आगे चलके उने प्रिंट करा दूँगी और वैसे ही तुम उन सारी तस्वीरों को ठीक होने के बाद देख सकते हो ठीक है पेटा? पर तुम खीच होगी कैसे? देखो, कभी भी तुमें ऐसी कोई भी आवाज सुनाई देती है जिसका तुमें मन करता है कि मुझे इससे देखना है तब ये जो ये वाला हिस्सा है इसको लेंस कहते है इसको जगे पॉइंट कर देना जैसे कि इस जगे तुमें अगर सामने से आवाज आ रही है तो इससे सामने के तरफ पॉइंट कर देना और इससे ऐसे पकड़ो बेटा ये वाला बटन खिच गई फोटो ठीक है बेटा और फिर खूब सारी फोटो एक खटी हो जाएगी और मैं उसे एड़न में प्रिंट करा दूँगी अच्छा ये बताओ सबसे पहले किसकी फोटो खिचना चाते हो तो ममा की चलो खिचो ममा की सुन्दर सी फोटो अशे यहां सी आवाज आरिये ना चलो की जो खिचो तिखाओ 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 उसके बाद मानो जैसे मझे बड़ा उने कि लिए गने असाथी मल गया था कहीं से भी आवाज आती तो मैं केमरा को अस्दिशाय एमोड कर बटन दबाते था हर वो हावास जिसे मैं हमेशा से देखना चाहता था मेरा नया साथी उसे मेरे लिए तस्वीर में कैद कर देता था और मैं तस्वीरे खीशता गया रोज शाम को मैं और मां घर की चट पर बैठते थे और मां मेरे दिन की सारी तस्वीरों को देखती थी फिर वो इन सभी तस्वीरों को कागस पर उतार लेती थी नजाने ऐसी कितनी तस्वीरें थी इन सभी तस्वीरों को काट कर वो इनको किताबों में डाल देती थी इन किताबों को आल्बम कहते थे नजाने घर पर ऐसी कितनी आल्बम्स थी उन सभी पर प्रेल से उनके अंट लिखे हुए थे और मैं यही दूआ करता था कि कभी आँखे खुलेंगी अगर आँखे खुलेंगी तो उन सभी तस्विरों को देखुँगा उन सभी यादों को दुबारा जियूँगा और बीटे हुए वक्त के साथ-साथ मेरी दूआ कबूल होने को आई काश ऐसी दूआ ना की होती जाते जाते माँ मुझे अपनी आखों की रोशनी दे गई जालें समय हो गया बसी करें मेरी वक्त करें मेरी देखुए दूआ क discरें करें झाल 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 झाल